नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन की हुंकार, बीस चुनाव में भाजपा को उखाड़ फेंकेंगे। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जेल से रिहा होने के दूसरे दिन शनिवार को हुंकार भरी है। कांके रोड स्थित अपने आवास के बाहर आयोजित सभा में राज्य भर से आए पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए हेमंत सोरेन ने कहा है कि वे झारखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव में भाजपा को उखाड़ फेंकेंगे। भाजपा का खरपतवार की तरह झारखंड समेत हर राज्य में सफाया होगा, इसके लिए सभी तैयार रहें। सभा में सोरेन ने कार्यकर्ताओं का आह्वान किया कि भाजपा के ताबूत में आखिरी कील ठोकने का वक्त आ गया है। बहुत सारे लोग अलग अलग रास्ते से आएंगे, रास्ते से भटकाने का प्रयास करेंगे, लेकिन सामंती मनुवादी सोच को खत्म करने का वक्त अब आ गया है। लोकसभा चुनाव में हम लोगों ने ताकत का एहसास कराया है। आने वाले चुनाव में भाजपा का जो सपना है वह मुंगेरी लाल का हसीन सपना हो जाएगा। सड़क से लेकर सदन तक ऐसे षड्यंत्रकारियों को मुंहतोड़ जवाब देंगे। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि पिछले पाँच महीने से जेल में रहने के बाद वे लोगों के सामने खड़े हैं। कोर्ट से हमें न्याय मिला है। पाँच महीने में यह राज्य और बढ़ सकता था। जो गति देने का प्रयास किया था उस गति को हम लोग और बढ़ा रहे हैं। व्यापारियों ने की सीएम से शिकायत, मुख्यमंत्री ने डीजीपी को दिया निर्देश। Federation of Jharkhand chambers of commerce तथा सोना चांदी व्यवसायी समिति के प्रतिनिधिमंडल ने शनिवार को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। व्यवसायियों ने मुख्यमंत्री को राजधानी रांची में हो रही लूट, छिनतई व डकैती जैसी आपराधिक घटनाओं से अवगत कराते हुए उसे नियंत्रित करने के लिए समुचित कदम उठाने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री ने प्रतिनिधिमंडल से कहा है कि राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह को अपराध नियंत्रण के लिए कड़े निर्देश दे दिए गए हैं। उन्हें घटित आपराधिक घटनाओं का खुलासा कर उसमें संलिप्त अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार विधि व्यवस्था को हर हाल में बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध है। झारखंड में बड़े नक्सलियों की तलाश में जुटी एनआईए। राज्य में टेंडर फंडिंग व यूएपीए के तहत जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी को भी अब बड़े नक्सलियों की तलाश है। इन नक्सलियों में एक करोड़ के इनामी मिसिर बेसरा, अनल के अलावा सैक सदस्य सौरभ सहित बड़े फरार चल रहे नक्सली शामिल हैं। ये नक्सली एनआईए की सर्विस लाइन्स पर हैं और खोज जारी है। इन नक्सलियों के सहयोगियों से एनआईए इनका पता ले रही है ताकि इन तक पहुंच सके। लगातार छानबीन जारी है। पिछले दिनों कुछ सहयोगियों के ठिकाने पर भी एनआईए छापेमारी कर चुकी है। पूर्व में एनआईए ने कई बड़े नक्सली उग्रवादियों को दबोचने में सफलता भी हासिल की है। बता दें, अपने नेटवर्क की बदौलत ही एनआईए ने People's Liberation Front of India के सुप्रीमो दिनेश गोप को नेपाल से दबोचा था।
अलकतरा घोटाला में 25 साल बाद आया फैसला। सीबीआई की विशेष अदालत ने शनिवार को अलकतरा घोटाला के अभियुक्त तीन कनीय अभियंता विवेकानंद चौधरी, कुमार विजय शंकर एवं विनोद कुमार मंडल को दोषी करार देते हुए तीन तीन साल की कारावास की सजा सुनाई है। विवेकानंद चौधरी और कुमार विजय शंकर सेवानिवृत्त हो चुकी है। वहीं अदालत ने अभियुक्तों पर पचास पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। इन लोगों पर लगभग 445 मीट्रिक टन अलकतरा घोटाला करने का आरोप है, जिससे सरकार को लाखों रुपए के राजस्व की क्षति हुई है। आरईओ वर्कर्स डिवीजन रांची के इंजीनियरों द्वारा ठेकेदारों की मिलीभगत कर सड़क मरम्मत का कार्य फाइलों में दिखाकर पद का दुरुपयोग करते हुए आपराधिक षड्यंत्र कर लाखों रुपए सरकारी राशि का गबन किया गया है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में मातृत्व भाषा में शुरू होगी पढ़ाई। राज्य के अन्य 1040 सरकारी विद्यालयों में बच्चों को उनकी मातृत्व भाषा में पढ़ाई शुरू होगी। इसको लेकर इन विद्यालयों में मातृत्व भाषा आधारित बहुभाषी शिक्षक कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। इसके सफल संचालन तथा इससे जुड़े अपेक्षित लक्ष्यों की प्राप्त करने के लिए आठ जिलों के 45 शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित किया जा रहा है। शिक्षकों को यह प्रशिक्षण रातू स्थित Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद में एलएलएफ संस्था के सहयोग से दिया जा रहा है। शनिवार को शुरू हुए इस छह दिवसीय विशेष प्रशिक्षण में दुमका, गुमला, खूंटी, लोहरदगा, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज, लातेहार, सिमडेगा के मास्टर ट्रेनर भाग ले रहे हैं। बता दें, प्रशिक्षित मास्टर ट्रेनर बहुभाषी शिक्षा के लिए राज्य स्रोत समूह के रूप में कार्य करेंगे तथा इनके द्वारा भविष्य में संबंधित जिलों के चयनित विद्यालयों के बहुभाषी शिक्षा से जुड़े शिक्षकों को सम्यक रूप से प्रशिक्षित तथा अनुसमर्थन किया जाएगा। आलमगीर आलम सहित नौ की हिरासत अवधि बढ़ी। ईडी कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपित पूर्व मंत्री आलमगीर आलम सहित नौ की न्यायिक हिरासत अवधि 12 जुलाई तक बढ़ा दी है। इससे पूर्व जेल में बंद आरोपितों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अदालत के समक्ष पेश किया गया। अदालत ने जेल में बंद आलमगीर आलम के तत्कालीन आपत सचिव संजीव कुमार लाल, उसके नौकर जहांगीर आलम, ग्रामीण विकास विभाग के निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम, उनके चचेरे भाई आलोक रंजन, हवाला कारोबारी नीरज मित्तल, तारा चंद्र गुप्ता, राम प्रसाद भाटिया एवं उनके सहयोगी की अगली पेशी की तिथि 12 जुलाई को निर्धारित की है। बता दें कि ईडी ने सैंतीस करोड़ रुपए बरामदगी मामले में आलमगीर आलम को 15 मई को गिरफ्तार किया था। आखिरी कील ठोकने का समय आ गया है हेमंत सोरेन। पूर्व मुख्यमंत्री और सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने जेल से रिहाई के बाद आक्रामक तेवर अख्तियार किया है। बूंदाबांदी के बीच भी शनिवार को अपने आवास पर उमड़े समर्थकों को उन्होंने विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुटने का निर्देश दिया। हेमंत सोरेन ने कहा है कि जल्द विधानसभा के चुनाव होंगे। भाजपा की तैयारी निर्धारित समय से पहले चुनाव कराने की है। ललकारते हुए हेमंत बोले, चुनौती देता हूं कि कल ये चुनाव की घोषणा कर दे, इनका सफाया साफ हो जाएगा।
उनकी ताबूत में आखिरी कील ठोकने का समय आ गया है। हेमंत सोरेन ने कहा है कि पाँच महीने में फर्जी आरोप में जेल में रहा, साजिश थी कि हम उनके विरुद्ध खड़ा नहीं हो पाए। उनकी जुगत ये लगते हुए हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री जेल में बंद हैं। न्यायालय से मुझे न्याय मिला है। न्यायालय के न्याय में जो बातें आदेश में लिखी गई है उसे पूरे देश और राज्य के लोग पढ़ रहे हैं। पाँच महीने में शायद ये राज्य और आगे बढ़ सकता था। Jharkhand ओलंपियाड परीक्षा के लिए करें रजिस्ट्रेशन। सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों के लिए Jharkhand स्टेट ओलंपियाड परीक्षा 2024 सितंबर के दूसरे सप्ताह में आयोजित होगी। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के निदेशक आदित्य रंजन ने शुक्रवार को इसे लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिए हैं। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए विद्यार्थी गूगल फॉर्म पर 31 जुलाई तक अपना निबंधन करा सकेंगे। इस ओलंपियाड परीक्षा में कक्षा सात, आठ एवं नौ के विद्यार्थी शामिल होंगे। यह परीक्षा गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान तथा सामान्य ज्ञान की होगी। बता दें, विद्यार्थी एक या एक से अधिक विषय की परीक्षा में सम्मिलित हो सकेंगे। इस परीक्षा में भाग लेने के लिए विद्यार्थियों से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। परीक्षा का आयोजन की ज़िम्मेदारी परिषद की ही होगी। शहीद निर्मल महतो अस्पताल में 100 पदों पर होगी भर्ती। शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में एजेंसी के माध्यम से कर्मचारियों की जल्द बहाली शुरू होगी। लगभग 100 पदों के लिए नर्स, पैरामेडिकल कर्मी, असिस्टेंट आदि की भर्ती होगी। इस दिशा में मेडिकल कॉलेज प्रबंधन ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, मेडिकल कॉलेज में फ़िलहाल 500 कर्मी एजेंसी के माध्यम से आउटसोर्सिंग पर यहाँ सेवा दे रहे हैं, लेकिन हर दिन मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए कर्मचारियों की कमी महसूस हो रही है। इसी को देखते हुए कर्मचारी की संख्या बढ़ाई जाएगी। जुलाई महीने में बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। Jharkhand में आंधी के साथ भारी वर्षा, वज्रपात की चेतावनी। Jharkhand में अगले तीन घंटे में आंधी के साथ भारी वर्षा होगी। मौसम विभाग ने 29 जून की रात को इसका अलर्ट जारी किया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने थोड़ी देर पहले ही ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इस तत्कालीन चेतावनी में कहा गया है कि बोकारो, चतरा, देवघर, धनबाद, दुमका, गढ़वा, गिरिडीह, हजारीबाग, जामताड़ा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू, रामगढ़ और सिमडेगा ज़िले में कुछ जगहों पर दो से तीन घंटे में तेज आंधी के साथ वज्रपात होने की आशंका है। मौसम विभाग ने कहा है कि पंद्रह जिलों में तीन घंटे में गरज के साथ वज्रपात हो सकता है। इन पंद्रह जिलों में कुछ जगहों पर तेज हवा भी चल सकती है। हवा की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है। कांवरियों के ठहरने के लिए स्टेशनों पर रहेगी पर्याप्त व्यवस्था। श्रावणी मेला की तैयारी को लेकर आसनसोल डिवीजन के डीआरएम चेतानंद सिंह ने शनिवार को जसीडीह समेत देवघर और बैद्यनाथ धाम स्टेशन का निरीक्षण किया। जसीडीह में डीआरएम ने स्टेशन के सभी platform, new circulating area, ticket counter, portico, MFC सहित अन्य स्थानों का भ्रमण कर अधिकारी व पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। साथ ही मेले के दौरान श्रद्धालुओं और यात्री सुविधाओं का जायजा लिया। डीआरएम ने एमएफसी बिल्डिंग के फर्श की काफ़ी चौड़ाई को लेकर उसे कम करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि मेला में आने वाले श्रद्धालुओं व यात्रियों को स्टेशन पर सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। मेला से पहले सभी प्रकार की तैयारी पूरी कर ली जाएगी। श्रावणी मेले में चार सौ रुपये किलो बिकेगा पेड़ा। श्रावणी मेले में प्रसाद की दर निर्धारण और अन्य मुद्दों पर एसडीओ सगरी बराल की अध्यक्षता में पेड़ा चूड़ा के व्यवसायियों के साथ सूचना भवन सभागार में बैठक की गई। एसडीओ ने सभी व्यवसायियों को बताया है कि मेला क्षेत्र में दुकानदारों को नगर निगम से ट्रेड लाइसेंस और फूड सेफ्टी पदाधिकारी से फूड लाइसेंस लेना अनिवार्य होगा। श्रद्धालुओं की सुरक्षा के मद्देनजर उन्होंने व्यवसायियों को दुकान के आगे अतिक्रमण नहीं लगाने का निर्देश दिया गया। डीसी के निर्देश पर यह बैठक बुलाई गई थी। एसडीओ ने कहा कि देवघर आने वाले श्रद्धालु बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण करने के पश्चात यहां से प्रसाद के रूप में पेड़ा, चूड़ा एवं इलायची दाना खरीद कर ले जाते हैं। ऐसे में हमें सभी की जिम्मेदारी है कि उन्हें गुणवत्तापूर्ण व निर्धारित दर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाए। एसडीओ ने सभी खुदरा व थोक व्यवसायियों को निर्देश दिया है कि मेले के दौरान खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता पर पूरा ख्याल रखा जाए व प्रतिष्ठान के इर्द गिर्द साफ सफाई का भी विशेष ध्यान रखा जाए। चतरा में बिजली और पानी की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन। चतरा जिले के टंडवा में स्थापित एनटीपीसी परियोजना से निर्बाध बिजली व पानी की आपूर्ति की मांग को लेकर भाजपा ने आर्थिक नाकेबंदी सह धरना प्रदर्शन शुरू किया है। धरना प्रदर्शन व आर्थिक नाकेबंदी से पूर्व सांसद कालीचरण सिंह व सिमरिया विधायक किशुन कुमार दास के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने टंडवा नगर भ्रमण कर शक्ति प्रदर्शन किया है। नगर भ्रमण के दौरान भाजपा कार्यकर्ता सीसीएल प्रबंधन तुम्हारी मनमानी नहीं चलेगी, एनटीपीसी प्रबंधन होश में आओ, मूल वासियों को बिजली और पानी दो, आम सड़क से कोयला का ट्रांसपोर्ट बंद करो सहित अन्य नारे लगाए थे। इसके बाद सभी कार्यकर्ता सीआरपीएफ कैंप स्थित धरना स्थल पहुंचे, जहां रैली धरना में तब्दील हो गई। Jharkhand में एक जुलाई से स्कूल का बदलेगा समय। एक जुलाई से राज्य के स्कूलों की समय सारणी बदलेगी। सरकारी स्कूलों में सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक पठन पाठन होगा। वर्तमान में इन स्कूलों में सुबह सात बजे से एक बजे तक पढ़ाई हो रही है। वहीं निजी स्कूलों में शिक्षा के अधिकार के तहत समय में बदलाव किया जाएगा। बता दें, गर्मी को देखते हुए ग्रीष्मावकाश के बाद इस महीने मौसम की वजह से लगातार स्कूलों की समय सारणी में बदलाव होता रहा। और मार्च 2025 तक सुबह नौ बजे से तीन बजे तक स्कूलों का संचालन होगा। कई निजी स्कूल पूर्व से ही सुबह आठ बजे से कक्षा संचालन कर रहे हैं। हुल दिवस आज सीएम चंपाई और हेमंत सोरेन करेंगे शिरकत। रविवार को भोगनाडीह में आयोजित कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन करेंगे। मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री व बरहेट विधायक हेमंत सोरेन भी मौजूद रहेंगे।
कथित जमीन घोटाला मामले में जेल से बाहर आने के बाद हेमंत सोरेन पहली बार रविवार को भोगनाडीह में किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में शामिल होंगे। बतौर मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन भी पहली बार अमर शहीद सिद्धू कान्हू की जन्मस्थली भोगनाडीह आ रहे हैं। मुख्यमंत्री के रूप में चंपाई व हेमंत पहली बार किसी कार्यक्रम में एक मंच पर दिखेंगे। बता दें, झामो के केंद्रीय प्रवक्ता हेमंत लाल मुर्मू ने बताया है कि कार्यक्रम को झामो कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह देखा जा रहा है। मौके पर सुबह आठ बजे क्रांति स्थल पचकठिया से भोगनाडीह तक विशाल मशाल जुलूस निकाला जाएगा। धन्यवाद।